नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे dhan demat account में MTF के द्वारा अगर आपने शेयर खरीदे हैं, margin trading facility के थ्रू अगर आपने शेयर खरीद रखे हैं तो उनको Delivery में कैसे convert करते हैं, साथ ही अगर आपने प्लेस कर रखे हैं अपने स्टॉक्स को तो अनप्लेस कैसे करते हैं, ये सारी जानकारी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग dhan demat account को ओपन करेंगे, उसके बाद में पोर्टफोलियो के ऑप्शन पर नीचे की साइड में क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे देखिए स्टॉक्स का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग स्टॉक्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपने जो भी पोर्टफोलियो में शेयर खरीद रखे हैं Delivery में, वो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे शो किए जाएंगे। अगर आपने कोई भी शेयर MTF फैसिलिटी के थ्रू खरीद रखा है तो आपको यहाँ पे बीच में एक MTF का ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। MTF पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ MTF वाले स्टॉक ही शो करेंगे, यानी जो आपने MTF फैसिलिटी के थ्रू बाई किया है शेयर वो आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने एनएचपीसी के शेयर बाई कर रखे हैं, मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा इनको Delivery में convert करने के लिए। इस पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया दोस्तों, ऊपर में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑन MTF देखने को मिल रहा है एंड उसके बाद में इन्वेस्टमेंट वगैरह आपको यहाँ पे शो किया जाएगा एंड मार्जिन फंडिंग आपको यहाँ पे शो की जाएगी कि 50% यहाँ पे मैंने लगाया है और 50% ब्रोकर ने पे किया है। तो हम लोगों को यहाँ पे देखिए बीच में convert to delivery का ऑप्शन दिया गया है, इस पर हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। आप लोगों को ध्यान में रखना है दोस्तों, जिस भी स्टॉक को आप लोग convert करना चाहते हैं और कितनी भी क्वांटिटी आप लोग करना चाहते हैं उसका पैसा आपके वॉलेट में होना चाहिए, तभी आप लोग convert कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे पूरी की पूरी क्वांटिटी करना चाहता हूँ तो जितना पैसा यानी 50% पहले मैंने पे किया था, 50% ब्रोकर ने पे किया था, तो अब जो 50% पैसा है वो मेरे अकाउंट में होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं नीचे की साइड में convert MTF to delivery के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया दोस्तों, हमारे शेयर है वो Delivery में convert हो चुके हैं। यहाँ से आपको Delivery में convert करने के बाद में 24 आवर्स में आपके स्टॉक MTF से Delivery में convert हो जाएंगे। उसके बाद में अगर आप लोग अपने शेयरों को अनप्लेज करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे मनी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे बीच में एक ऑप्शन दिया गया है get instant margin benefit of, यहाँ से आप लोग प्लेज करते हैं तो इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे नीचे की साइड में प्लेज योर स्टॉक्स का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद में आपको प्लेज्ड के ऑप्शन पे क्लिक करना है, यानी आपने ऑलरेडी स्टॉक्स को प्लेस कर रखा है तो आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जो भी स्टॉक आपने प्लेस कर रखा है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और उसके बाद में प्रोसीड टू अनप्लेस शेयर, इस पे क्लिक करके यहाँ पे हम लोग क्वांटिटी एंटर करके और नीचे की साइड में कंफर्म अनप्लेस रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके शेयरों को अनप्लेस कर देंगे। या फिर आप लोग शेयरों को सेल करेंगे तो आपको यहाँ पे अनप्लेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली आपके शेयर है वो अनप्लेस हो जाएंगे। सो इस तरीके से आप लोग MTF में खरीदे गए शेयरों को Delivery में आप लोग convert कर सकते हैं, ताकि आपको यहाँ पे डेली का इंटरेस्ट चार्जेस है वो पे करना नहीं पड़ेगा। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। इसके अलावा कोई भी आपका डाउट है तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में। धन्यवाद।